Hi guys, welcome back to another video of Economics on your tips. तो बालकों, आज अपन आ गए हैं इस चैप्टर की समाप्ति करने के लिए। आज कक्षा ग्यारहवीं Business Studies chapter number one Business Trade and Commerce को समाप्त कर देंगे। आखिरी टॉपिक रह गया है और सबसे जरूरी टॉपिक रह गया है, क्योंकि चार या छह नंबर में ये आपके हाफ ईयरली में आएगा ही आएगा। तो स्टार मार्क कर लो, अपनी कॉपी में लिख लो और चलिए शुरू करते हैं। अरे धंधे का मतलब होता है रिस्क। रिस्क है तो इश्क है, बिना रिस्क के कैसा इश्क? भैया रिस्क है तो इश्क है, ये तो सुना आपने, पर अगर आप Business Studies पढ़ रहे हो तो अब ये सुनो, रिस्क है तो बिजनेस है, विदाउट रिस्क कोई बिजनेस नहीं होता। तो आज जो अपन पढ़ रहे हैं वो है बिजनेस रिस्क। पहले मतलब समझना, रिस्क का मतलब क्या होता है। रिस्क एक तरीके से डर। आपको बोलो रिस्क क्या है तो आपके अंदर लगेगा थोड़ा सा दिल ढुक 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 करने लग गया। सर रिस्क मतलब अंदर से कुछ थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा होने लग गया है। तो रिस्क का सिंपल भाषा में मतलब होता है possibility of possibility of inadequate profit और लॉस। क्या बोला? पॉसिबिलिटी ऑफ इनएडिक्वेट प्रॉफिट और इवन लॉसेस। हमने जो पैसा लगाया है, हो सकता है कि वो कम आए रिटर्न या फिर लॉस ही हो जाए, पैसा ही डूब जाए, इसको कहते हैं रिस्क। रिस्क होने का सबसे बड़ा रीजन क्या है, ये अपन पहले पढ़ चुके हैं। सबसे बड़ा रीजन है अनसर्टेनिटी। रिस्क क्यों है? क्योंकि अनसर्टेन है। अनसर्टेन मतलब नहीं पता, हमें नहीं पता है कि भविष्य में क्या होने वाला है, हमें नहीं पता है कि डिमांड कैसे चलेगी, हमें नहीं पता है कि आज जो चीज चल रही है कल वो चलेगी या नहीं चलेगी, हमें नहीं पता कि कल बारिश आ जाएगी, हमें नहीं पता कि कल भूकंप आ जाएगा, हमें नहीं पता कि कल वर्कर स्ट्राइक पे चले जाएंगे। तो जो ये अनसर्टेन वर्ड है ना, this is the basic cause of risk. अगर हमें पता ही है कि क्या होने वाला है तो फिर रिस्क किस प्रकार का। इस बात को ध्यान रखना कि अगर रिस्क नहीं होगा तो प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि बिना रिस्क के प्रॉफिट होगा तो दुनिया ले लेगी, और दुनिया ले लेगी तो प्रॉफिट नल हो जाएगा। समझ में आ रही है मेरी बात? तो इसलिए risk is the basic factor of business. हाँ भाई, रिस्क किन किन चीजों का हो सकता है? डिमांड बदल गई, कंपटीशन ने कुछ खेल कर दिया, सप्लाई चेन में कुछ डिस्टर्बेंस आ गया। सप्लाई चेन में डिस्टर्बेंस मतलब मान लो मेरा जो सप्लायर है वो मर गया, उसके घर में कोई मर गया, उसने छोड़ दिया काम, ठीक है, मेरे जो वर्कर हैं उन्होंने कुछ कर दिया, मेरी सेल्स फोर्स चली गई, छोड़ के चली गई, एडवर्टाइजमेंट खराब हो गया, मेरा जो एडवर्टाइजमेंट हेड था वो मर गया, कुछ भी हो सकता है। तो किसी भी प्रकार का रिस्क जो है वो यहां पर हमें देखने को मिल सकता है। रिस्क बेसिकली दो प्रकार के होते हैं।
एक है स्पेक्यूलेटिव मतलब सट्टे वाला, सट्टे वाला, अभी तुम मैं लिख दूँगा फिर उल्टा सीधे हरकतें करोगे। एक है प्योर पक्के वाला, हाय हाय क्या बोला, एक है सट्टे वाला और दूसरे है पक्के वाला। सट्टे वाला मतलब होगा नहीं होगा, नहीं होगा होगा, होगा तो फायदा नुकसान, फायदा नुकसान, फायदा नुकसान। ये क्या है? सट्टे वाला रिस्क। सट्टे वाला रिस्क मतलब अरे मुन्ना फायदे में इस तरफ पैसा गिर, पासा गिरा तो मेरे को मजा, इस तरफ पैसा गिरा तो मैं हारा, हेड आया तो फायदा, टेल आया तो नुकसान। ये है सट्टे वाला रिस्क। फॉर एग्जाम्पल डिमांड बदली, अब मेरे फेवर में बदली तो प्रॉफिट, मेरे दूसरे अपोज में बढ़ी बदली तो लॉस। मेरे कंपटीशन ने एक नई चीज बनाई, अगर उसने अच्छी बना दी तो मेरा लॉस, खराब बना दी तो मेरा प्रॉफिट। तो स्पेक्यूलेटिव रिस्क वो रिस्क होते हैं जिनमें प्रॉफिट और लॉस दोनों होने के चांसेस हैं। हो सकता है प्रॉफिट हो जाए, हो सकता है लॉस हो जाए। अगर मेरे फेवर में गिरा तो प्रॉफिट या गेन, अनफेवर में गिरा तो लॉस। इसके कुछ एग्जांपल देख लो। Fluctuation in demand can be positive, can be negative. अब एप्पल ने आईफोन 14 प्रो मैक्स तो बना दिया, पर ये तो सट्टा है ना कि ये फायदा है या नुकसान है, इससे प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। हो सकता है कि उसने एप्पल 14 प्रो मैक्स लॉन्च करा और करते ही लोगों का एप्पल पे से विश्वास उठ गया, क्या होगा? बर्बाद। या ऐसा भी हो सकता है उसने 14 प्रो मैक्स लॉन्च करा और उसको कुछ ऐसा फीचर डाल दिया जिसको देखते ही लोगों ने बस गले ही लग, लगा लिया। क्या करा? गले ही लगा लिया। ऐसा बोल दिया उसने कि एप्पल 14 प्रो मैक्स लेने से आपको 2 लाख सब्सक्राइबर वाला यूट्यूब चैनल फ्री मिलेगा, जिसपे पर मंथ पर मंथ 500 डॉलर आते हैं। तो क्या होगा? हर कोई खरीद लेगा उसको। एक एक व्यक्ति हजार हजार, दो दो हजार, पांच पांच हजार फोन खरीद रहा है। क्यों खरीद रहा है भाई साहब? क्योंकि उसको दिख रहा है कि इससे प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पर स्पेक्यूलेटिव रिस्क का मतलब can be profit, can be loss, both. ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वो आपके ऊपर है, फायदे का है, नुकसान का है। तो यहाँ पर वो डिमांड को प्रिडिक्ट करते हैं और प्रिडिक्शन सही है तो ठीक है, गलत है तो नुकसान। पर कुछ ऐसे रिस्क होते हैं जो कि प्योरली रिस्क ही होते हैं, जो कि प्योरली लॉस ही होते हैं। इनमें प्रॉफिट नहीं होगा, या तो लॉस होगा या बच जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आग लगना, अगर आग लगती है तो नुकसान, नहीं लगती है तो नुकसान से बच जाएँगे, नहीं लगती तो नुकसान से बच जाएँगे, फायदा नहीं होगा, नुकसान से क्या हो रहा है, बच जाएँगे, मजा आ गया, आग नहीं लगी। इसमें अच्छा रिस्क लॉस नहीं होता तो आदमी को खुशी नहीं होती, आग नहीं लगी, हो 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 आज भी आग नहीं लगी, ऐसा नहीं करता कोई भी।
आग नहीं लगी, नहीं लगी, पर लॉस हुआ, आग लग गई तो लॉस होगा, नहीं लगी तो प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो ये कहलाता है प्योर रिस्क। जैसे आग लगना, चोरी होना, ठीक है, जिनके हैपनिंग से लॉस होता है, जिनके नॉन हैपनिंग से नॉन लॉस होता है। But there is no chance of profit और गेन, कोई गेन होने का, कोई प्रॉफिट होने का चांस ही नहीं। समझ में आ गया? क्लियर है? आसान है तो हाँ बोलो। ठीक है, अब बात करते हैं ये रिस्क होता कैसा है, नेचर कैसा है इसका, फीचर क्या है रिस्क के। तो अगर कुछ नेचर फीचर देखें इसके, तो नेचर फीचर ज्यादा नहीं है, दो चार नहीं है। पहला, रिस्क क्यों होता है, ये अपन ने बचपन से पढ़ लिया। बचपन मतलब पहली क्लास में बता दिया था रिस्क क्यों होता है। तो दुनिया में रिस्क होने का सबसे बड़ा रीजन क्या है कि धंधा बिल्कुल अनसर्टेन है। धंधा कैसा है? The business is completely uncertain, यानी कि हमें नहीं पता कि क्या होने वाला है। अगर मुझे पता ही है कि क्या होने वाला है तो मेरा लॉस नहीं होगा, तो मुझे रिस्क नहीं होगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मुझे पता है कि बैंक में पड़े पड़े चार परसेंट ब्याज मुझे मिलेगा, इसके अंदर कोई रिस्क है नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि मुझे पता है, मैं सर्टेन हूँ कि चार परसेंट मिलना है। तो अगर मुझे पता है तो रिस्क ही नहीं है, तो रिस्क नहीं है तो प्रॉफिट भी ज्यादा नहीं होगा, जितना हो रहा है सरकारी खाते वाला उतना ही चलता रहेगा। नेक्स्ट, रिस्क बढ़ना मतलब प्रॉफिट बढ़ना। वो हर्षद मेहता वाला पिक्चर देखा है ना, रिस्क है तो इश्क है, इश्क नहीं इसक, इश्क है, रिस्क है तो इश्क है। अब जो रिस्क है तो इश्क है, इसका मतलब क्या है कि अगर रिस्क होगा तो मजा आएगा, रिस्क नहीं होगा तो मजा ही नहीं आएगा। मजा मतलब प्रॉफिट, मजा मतलब प्रॉफिट। तो यहाँ पर जितना बड़ा रिस्क आप लेते हैं उतनी ज्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अपन ने जब ऑब्जेक्टिव पढ़े तो अपन ने जियो का एग्जाम्पल लिया था कि मुकेश अंबानी जी ने कैसे काम किया। तो आप सोचो अगर अंबानी जी जियो ले बनाते समय रिस्क लेते ही नहीं, उनको तो बहुत बड़ा सवा लाख करोड़ का रिस्क था, लोगों को इंटरनेट की आदत लगी ही नहीं, लोग इंटरनेट में इंटरेस्टेड ही नहीं है, तो उनके तो सवा लाख करोड़ रुपए डूब जाते, एक सेकंड में डूब जाते। तो उन्होंने इतना बड़ा रिस्क लिया, इतना बड़ा रिस्क लिया, इसलिए अगर वो रिस्क सक्सेसफुल रहा तो उनको प्रॉफिट भी कैसा मिलेगा, बहुत बड़ा मिलेगा। अगर वो रिस्क अनसक्सेसफुल रहा तो बात अलग है, देखो ऐसा हो सकता है कि सही में नुकसान हो जाए, पर अगर रिस्क आपने बड़ा लिया है, सौदा आपने बड़ा खेला है, तो प्रॉफिट भी अगर आए, अगर आएगा तो वो भी बहुत बड़ा आएगा। समझ में आ गया? क्लियर? नेक्स्ट, रिस्क क्या है? एसेंशियल पार्ट ऑफ बिजनेस है। Without risk there is no business. अपन ने बोला था रिस्क है तो बिजनेस है, अगर रिस्क नहीं है तो बिजनेस नहीं है। हम बिजनेस क्यों करते हैं? क्योंकि हमें ज्यादा पैसा कमाने की उम्मीद है। क्या है? ज्यादा पैसा कमाने की उम्मीद है। मुझे उम्मीद है कि मुझे पैसा मिलेगा, मुझे लग रहा है कि मुझे पैसा मिलेगा, मैं अनसर्टेन हूं, पता नहीं है मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, पर मुझे लग रहा है मिलेगा। तो ये क्या है? ये एक रिस्क है कि मैं पैसा डाल रहा हूं और इस उम्मीद पे कि मुझे मिलेगा मैं पैसा डाल रहा हूं। ठीक है, तो without risk there is no business. जितना बड़ा रिस्क उतना बड़ा धंधा चलेगा। And last point, risk depend करता है आपके नेचर ऑफ बिजनेस पे। आपका बिजनेस किस प्रकार का है इस पे भी डिपेंड करता है। जैसे आपका कितना बड़ा बिजनेस है, आपका प्रोडक्शन का वॉल्यूम कितना है, आपकी सेल कितनी है, इन सब चीजों पे रिस्क जो है ना डिपेंड करता है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल, अभी है ना रिसेंट रिसेंट सोशल मीडिया पर कई सारे लोग ट्रेंड हुए जो अपना प्रोडक्ट बेचते बेचते ट्रेंड है। समझ रहे हो? मैं अब किसी का नाम लूं, चलो ले लेता, कोई बड़ी बात नहीं है। फॉर एग्जाम्पल बीटेक चाय वाली, और एक क्या कहते हैं हमारे सरदार जी आते हैं जो क्या कहते हैं वो अनलिमिटेड वाले सरदार जी, ठीक है, एमबीए चाय वाला। ये क्या है? ये इंस्टेंटली एकदम से क्या हुए, पकड़ हुए, एकदम से बढ़ गए। अब एकदम से बढ़े तो उनको क्या मिली? एकदम से पॉपुलैरिटी मिली। तो पॉपुलैरिटी अगर आपको मिलती है तो एक समझदार व्यक्ति अगर समझदार है तो वो क्या सोचता है? वो ये सोचता है कि ये पॉपुलैरिटी अभी मिली है तो इससे जितना कैश कन्वर्जन कर सकते हैं, कॉमर्स वाला व्यक्ति हमेशा ऐसा सोचेगा कि इससे जितना कैश कन्वर्जन कर सकते हैं उतना कर लो और चुपचाप पैसा लेके कोने में जाके बैठ जाओ। समझ रहे हो मेरी बात को? एसेट हैवी मत करो। पर यहां पर क्या हो गया, यहां पर कुछ लोग बड़े समझदार लोग, उन्होंने एसेट हैवी करना शुरू कर दिया, उन्होंने अपनी फ्रेंचाइज बेचना शुरू कर दिया। अब फ्रेंचाइज में सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है? फ्रेंचाइज का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जब आप फ्रेंचाइज बेच देते हो तो आपको कंटिन्यूअस सेल लानी पड़ेगी। जब कंटिन्यूअस सेल लानी है तो वो सेल आपकी पॉपुलैरिटी से अगर कनेक्टेड है तो सेल तो आएगी नहीं। आप एमबीए चाय वाला को क्यों जानते हैं? चाय की वजह से, चाय के स्वाद की वजह से नहीं। बीटेक पानीपुरी वाली को क्यों जानते हैं? गोलगप्पे के बहुत लजीज स्वाद की वजह से नहीं। तो जब आप उनको उनके प्रोडक्ट की वजह से नहीं जानते, उनकी पॉपुलैरिटी की वजह से उनका प्रोडक्ट कभी ले लिया, तो ऐसे को, ऐसे लोगों को आगे प्रोसीड करते समय यह ध्यान रखना है कि मेजरली कैश को वो अपनी जेब में रखे, जितना प्रॉफिट बना सकते हैं अपनी एग्जिस्टिंग गुडविल से उतना बना के रख लें, और जब सस्टेनेबल अमाउंट प्रॉफिट हो जाए उसके बाद जो करना है वो करो। और वो करते नहीं है। वो क्या करते हैं, चंद समय की पॉपुलैरिटी को लेते हुए बहुत बड़ा रिस्क ले लेते हैं।
ले लिया। अब जैसे बहुत बड़ा रिस्क लिया वैसे नुकसान में आ गए। इसमें एक व्यक्ति बड़े बढ़िया रह गए आजकल, आजकल हमारे वो बिग बॉस वाले पुनीत सुपरस्टार बहुत चल रहे हैं, तो उन्होंने बड़ा समझदार काम किया। क्या किया उस व्यक्ति ने, वो जब पॉपुलर हुआ तो उसने फ्रेंचाइज नहीं बेची किसी चीज की, उसने अपना क्लोथिंग ब्रांड शुरू करा। अब कमाल की बात यह है, आपको पता होगा ये बात कि आजकल जो क्लोथिंग ब्रांड शुरू होते हैं उनमें से मेजरली क्लोथिंग ब्रांड की खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ही नहीं होती, वो किसी और से प्रिंट करवा के उसको ड्रॉप शिपिंग करवा देते हैं। ये एसेट हैवी है ही नहीं। अब इसमें फायदा क्या है कि जब तक आपकी गुडविल है तब तक आपका वो क्लोथिंग ब्रांड चल रहा है। जिस दिन आपकी गुडविल बंद हुई उस दिन आपकी सेल ड्रॉप हो गई, पर वो सेल ड्रॉप होने से आपका एसेट तो हैवी हुआ ही नहीं और आप बच गए। तो आप अपने पॉपुलैरिटी से पैसा जनरेट करके निकल गए पर एसेट हैवी नहीं किया। तो ये कैलकुलेटिव रिस्क की कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। तो रिस्क बड़े होने से लॉस होता है, प्रॉफिट भी होता है बहुत बड़ा। रिस्क डिपेंड करता है आपका धंधा कैसा है, तो वो लो जिसमें फायदा हो, रिस्क भी इतना लेना चाहिए जितना आप संभाल सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि रिस्क क्यों होते हैं। एक तो अनसर्टेनिटी, एक तो जनरल रीजन हो गया भैया अनसर्टेनिटी की वजह से होते हैं। और क्यों होते हैं सर रिस्क? तो रिस्क देखो कई वजह से होते हैं, जैसे नेचुरल क्लॉजेस की वजह से, बाढ़ आ गई, अर्थक्वेक आ गया, कोई बिजली बिजली गिर गई फैक्ट्री के ऊपर, ऐसा कुछ हो गया, ठीक है, तो इस वजह से हमारा रिस्क है। और सर ह्यूमन कॉजेस, केयरलेस, अरे हट, मैं करेगा क्या, मैं करेगा, मैं, तू जानता है मैं कौन हूँ, तुझे क्या फर्क पड़ता है कि मैं यूट्यूब से ही पॉपुलर हूँ, अब मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। केयरलेसनेस, अरे आप जिस चीज से चले वो चीज तो कर ले बेटा, उस चीज को कभी खराब नहीं कहना जिस चीज से आपने नाम बनाया, ठीक है। आदमी केयरलेस होता जाता है तो नुकसान हो जाता है उसको, देख लेंगे बाद में, ठीक है। पावर कट हो गया, कभी स्ट्राइक हो गई, वर्कर्स चले गए छोड़ के, अब धोखा दे दिया किसी ने, तो ये सारे ह्यूमन कॉजेज है जिस वजह से रिस्क बनता है, ठीक है। रिस्क क्या है, देखो ऐसा नहीं है कि पैसा लगा दिया रिस्क क्यों है, रिस्क इसलिए है क्योंकि सब चीजों को आप मैनेज नहीं कर पाते हो। अगर आप सारी चीजों को मैनेज कर सकते हो तो आपका रिस्क ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। हम रिस्क को जीरो नहीं कर सकते पर मिनिमम कर सकते हैं, किससे, जागरूक रह के। आपने देखा होगा कि बिजनेसमैन जो होता है ना, उसका नाइन टू फाइव का भी जॉब होता ही नहीं है। सुबह जब से आंख खुली तब से लेकर जब तक आंख बंद नहीं हुई तब तक वो काम करता है, और सपने में उसका दिमाग काम करता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसको ये सारे पहलुओं को मैनेज करना पड़ता है। फ्लड आ जाएगा तो क्या करेंगे, अर्थक्वेक आ जाएगा तो क्या करेंगे, उसने इंश्योरेंस लेकर रखा हुआ है, रिस्क को मिनिमम करा हुआ है। डिसऑनेस्टी नहीं हो जाएगी इसलिए बोले लेट आया आदमी, जल्दी चला गया आदमी, नुकसान हो गया, ज्यादा हो गया तो अंगूठा लगा दिया उसने, बोले आएगा तो अंगूठा लगाएगा, जाएगा तो अंगूठा लगाएगा, ऑफिस में कैमरा लगा दिए। ये क्या है? ये ह्यूमन कॉजेज रिस्क के उनसे बचने के लिए काम कर दिया, ठीक है। इकोनॉमिक कॉजेज हो सकते हैं कि डिमांड का पैटर्न चेंज हो गया, इस वजह से आपने देखा होगा बिजनेसमैन अखबार खूब पढ़ते हैं, न्यूज से वो काफी ज्यादा अपडेटेड रहते हैं, क्योंकि जैसे उनको अंदाजा लगा कि डिमांड पैटर्न में बदलाव आने वाला है, वैसे वो क्या करेंगे, उसके हिसाब से बदल जाएँगे। प्राइस में चेंज हो गया, ऐसा भी रीजन होता है, ठीक है। टेक्नोलॉजी बदलती जा रही है, जैसे फॉर एग्जांपल ऑफ 2020 में जब लॉकडाउन आया उसके बाद ऑफलाइन से ऑनलाइन में कन्वर्जन हुआ, तो एक तरीके से टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन हुआ पढ़ाई के अंदर, एजुकेशन सेक्टर के अंदर, एडटेक बन गया दुनिया में। तो जैसे ही एडटेक बना तो जो समझदार लोग थे, जो बिजनेस माइंडेड लोग थे, उन्होंने इस एडटेक में आके पैसा बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। और जो ढीले डाले आदमी थे उन्होंने कहा यार मेरा कोचिंग सेंटर तो बर्बाद हो गया, हाय राम मैं मर गया। तो ये भी तो रिस्क है ना। अब उस रिस्क को आप कितना फायदे में कन्वर्ट कर सकते हो वो आपके ऊपर है। ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो 2020 से पहले ऑनलाइन थे ही नहीं, और अब वो ऑनलाइन आ गए, और अब वो इतने आ गए हैं कि वो अपने ऑफलाइन को बंद करने में इंटरेस्टेड है फॉर दिस ऑनलाइन सेगमेंट। नहीं, मैं पुराना हूं, मैं सन 2016 से यूट्यूब पे चल रहा हूं, है ना, पुराना। Economics on tips, old video 7 years ago, क्या समझना है, तो बंद कर दिया था हमने एक दो साल बीच में। आ जाओ नेक्स्ट बात करते हैं, rise in interest rate. Interest rate बढ़ गई, ब्याज की दरें बढ़ गई, तो लोगों ने लोन लेना कम कर दिया। अब क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरा कोई ऐसा सामान है जो 2-3 लाख रुपए का आता है, अब मैं अपने सामान की वजह से डिमांड नहीं बदलेगी मेरी, उससे तो बदल रही जो बदल रही है, दूसरी चीजों से भी बदल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल ये मान लो कि ईएमआई महँगी हो गई, तो अगर 2 लाख रुपए का मुझे फोन लेना है तो मुझे ध्यान रखना है कि मैं, मेरा जो कस्टमर होगा वो कैश में नहीं लेगा इसको, वो ईएमआई में लेगा ज्यादातर। 90% कस्टमर टुक आईफोन ऑन ईएमआई और any other big investment on EMI. मैं बोलूं अगर भारत में से ऐसी कारों को हटा दिया जाए जो ईएमआई पर आई है तो रोडें खाली हो जाएंगी, बिल्कुल खाली हो जाएंगी। आपको मतलब मुश्किल से एक शहर में अंधेरा हो गया, उजाला हो बेटा, हाँ, एक शहर में 25, 30, 50, 100 इससे ऊपर गाड़ियां ही नहीं मिलेंगी, क्योंकि सब कुछ ईएमआई पर आ रहा है। तो यानी कि मेरा सामान सिर्फ मेरी वजह से नहीं बिक रहा है, उसके बहुत सारे हाथ पैर चली हुई चीजें हैं जिनकी वजह से मेरा सामान बिक रहा है। तो इंटरेस्ट रेट की वजह से भी मेरी डिमांड कम ज्यादा हो सकती है, ठीक है। और क्या कॉजेज हो सकते हैं? पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस, मशीन फेलियर, और भी बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस मतलब जैसे कि हम समझते हैं इस बात, अपन बिजनेस माइंडेड वाले लोग हैं तो अपन इस बात को समझते हैं कि अगर बीजेपी गवर्नमेंट रहेगी तो बिजनेस माइंडेड चीजें काफी चलेंगी। हमें बार-बार अडानी जी का नाम सुनने को मिलेगा, अंबानी जी का नाम सुनने को मिलेगा, बिजनेस का नाम सुनने को मिलेगा, टेंडर का नाम सुनने, इन इस तरीके की चीजें हमें देखने को कई ज्यादा मिलेंगी। प्राइवेटाइजेशन कई जगह देखने को मिल रहा होगा। तो ये क्या एक पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस है जिससे कुछ को फायदा है कुछ को नुकसान है। कि बोले मान लो कल को सरकार पलट गई तो जिन लोगों ने यहां पर लोन उठाए हुए वो तो सब कंगाल हो जाएंगे रातों रात। तो ये क्या है, ये पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस है। आप जानते होंगे सहारा ग्रुप, जो पुराने क्रिकेट पर लवर है, हमारी जो पुरानी भारतीय जर्सी होती थी वो सिर्फ एक ही कंपनी पर रजिस्टर्ड थी, वो सहारा। आजकल तो बाईजूस आ जाती है, कभी वीवो आ जाती है, कभी कोई और आ जाती है। सहारा ऐसा चक्रा बना हुआ था और भारत का लोगो था। वो कंपनी पूरे भारत की इकलौती कंपनी थी जो इतनी बड़ी थी उस समय, मतलब बिलियंस में थी उस समय। वो कंपनी आज बर्बाद है। किस वजह से? सिर्फ एक वजह है उसकी, पॉलिटिकल डिस्टरबेंस। इतना बोलूँगा, इससे ज्यादा नहीं बोलूँगा, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि आपके बिजनेस को डायरेक्टली इनडायरेक्टली चेंज करते हैं। ये आप कक्षा बारहवीं में वापस पढ़ोगे जब आप बिजनेस एनवायरनमेंट का चैप्टर पढ़ोगे। बिजनेस एनवायरनमेंट तीसरा, बिजनेस से रिलेटेड पूरा एनवायरनमेंट, वो कक्षा बारहवीं में, बारहवीं में और मजे आएँगे। चलिए आज के लिए इतना ही, खत्म करते हैं इस कक्षा को। और इस चैप्टर का वन शॉट और MCQ का जुगाड़ मैं आप लोगों के लिए जल्द ही लेकर आता हूं, मिलते हैं उसमें। और NOTES चाहिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जाइए और ले लीजिए। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो के साथ। टिल then बाल को कीप ऑन वाचिंग, गुड नाइट, बाय, नमस्कार।